जय हिंद, welcome to Vijaypath education Palampur. आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है Vijaypath Education के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में। आज एक बार फिर से मैं आपके सामने एक क्वेश्चन पेपर लेके आया हूं जो कि आज कंडक्ट करवाया गया है एचपी बोर्ड धर्मशाला के द्वारा। HP TET ARTS का एग्जाम जो है वो आज कंडक्ट करवाया गया। 3 दिसंबर 2023 का आपका लेटेस्ट क्वेश्चन पेपर ये आज का रहेगा। सो, इसका हम जो है वो सेक्शन थर्ड जो है वो कवर करने वाले हैं। सो, जल्दी से आप हमारे साथ जुड़ जाएं और अपनी आंसर की जो है वो आप चेक कर लें कि क्या आपके आंसर जो है वो आपने सही टिक किए हैं या फिर नहीं किए हैं। तो 61 क्वेश्चन को जो है वो हम कवर करने वाले हैं। सोशल स्टडीज का ये सेक्शन रहेगा। 3 दिसंबर 2023 यानी कि आज का एग्जाम अभी कंडक्ट हुआ है, 12:30 बजे ये एग्जाम जो है वो खत्म हुआ। उसके बाद हमारे एक स्टूडेंट के द्वारा हमें ये पेपर प्रोवाइड करवाया गया। सो, इसकी आंसर की जो है वो हम आपके सामने जो है वो लेकर आए हैं। देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, who was the political successor of Pandit Nehru. Pandit Nehru का राजनीतिक उत्तराधिकारी कौन था? तो इनका जो राजनीतिक उत्तराधिकारी था उनका नाम था गुलजारी लाल नंदा जी, यानी कि इस ऑप्शन में नहीं दिया गया था, इसलिए ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है 62, नानावती आयोग किससे संबंधित था? तो ये जो है नानावती आयोग सिख विरोधी दंगे, जो एंटी सिख रोड्स थे उनसे ये रिलेटेड था, यानी कि ऑप्शन ए इसका बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत में चौथा आम चुनाव। देखिए काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया था, ज्यादातर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है उन्नीस सौ इक्यावन बावन में जो पहला आम चुनाव हुआ था उससे रिलेटेड, लेकिन लेटेस्ट क्वेश्चन की फॉर्म में थोड़ा सा अपडेटेड किया गया है लेवल को, तो हार्ड लेवल भी बनाया गया है। आम चुनाव, चौथा आम चुनाव कब हुआ था? ये हुआ था उन्नीस सौ सड़सठ में, यानी कि उन्नीस सौ सतासठ, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर रहेगा। अपनी आंसर की आप चेक कर लीजिए। सीरीज डी को हम जो है वो डिस्कस कर रहे हैं, ऑलमोस्ट सेम ही क्वेश्चन होते हैं, लेकिन आप अपने अकॉर्डिंग जो है इसको, इस सीरीज को जो है वो चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट है देखिए 64 है, मोनोजाइट रेत में निम्नलिखित में से कौन सा खनिज पाया जाता है? जो मोनोजाइट सैंड होती है उसमें बेसिकली थोरियम पाया जाता है, तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन सा वेद सबसे पुराना वेद है? बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन, ऋग्वेद जो है वो सबसे पुराना है, अथर्ववेद सबसे नया है, तो ऑप्शन बी ऋग्वेद इसका राइट आंसर रहेगा। 66 क्वेश्चन, भारत में सबसे लंबी रात किस तारीख को होती है? देखिए सबसे लंबी रात है तो इसका मतलब है दिन जो है वो क्या होगा, सबसे छोटा होगा। तो 22 दिसंबर, 22 दिसंबर ऑप्शन ए दिया गया था, ये सबसे लंबी रात जो है वो भारत में होगा, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट 67, देशांतर के बीच अधिकतम दूरी कितनी होती, अधिकतम दूरी कब होती? देखिए 113 किलोमीटर के आसपास ये रहती है, लेकिन इसकी जो अधिकतम दूरी है वो इक्वेटर यानी कि भूमध्य रेखा, विषुवत रेखा हम जिसको कहते हैं उसके ऊपर होती है। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। चेक कर लीजिए आप, एक बार शेयर जरूर कर दीजिए इस क्लास को।
सबसे ज्यादा टाइम जोन किस देश में है? तो सबसे ज्यादा जो टाइम जोन है वो है फ्रांस में, फ्रांस में है, जो कि ऑप्शन नहीं दिया गया था, तो none of these option D, इनमें से कोई नहीं, ये इसका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है देखिए फेमस क्वेश्चन, गोबी डेजर्ट जो है कहां पर है? ये आसान सा क्वेश्चन पूछा गया था। तो गोबी डेजर्ट जो है कहां पर है? मंगोलिया में है। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा, मंगोलिया में गोबी रेगिस्तान जो है। नेक्स्ट, हवा का वेग सबसे ज्यादा किसमें होता है? हाईएस्ट विंड वेलोसिटी सबसे ज्यादा किसमें होती है? जब आ, हवा का एक चक्कर चलता है तो सबसे ज्यादा जो स्पीड है हवा की वो किस में होती है? चक्रवात, बवंडर, आंधी या फिर आंधी तूफान में? तो वो होती है चक्रवात में। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट, प्रशांत महासागर में कौन सी खाई स्थित है? तो देखिए प्रशांत महासागर में जो है वो, प्रशांत महासागर में इनमें से बताना था कौन सी खाई है, तो मरियाना जो है, मरियाना यानी कि ऑप्शन ए इसका राइट आंसर रहेगा। ये खाई प्रशांत महासागर में स्थित है। नेक्स्ट, झीलों से रिलेटेड नेक्स्ट क्वेश्चन भी पूछा गया, सबसे गहरी झील कौन सी है? वर्ल्ड लेवल का जीके आपसे पूछा गया था, ऑल इंडिया लेवल के साथ साथ सबसे गहरी झील कौन सी है? तो बेकाल झील है, जिसको हम बेकाल या फिर बाइकाल झील भी बोलते हैं। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। तो सीरीज डी को हम डिस्कस कर रहे हैं, आप अपने अकॉर्डिंग, अपने पेपर के अकॉर्डिंग अपनी आंसर की जरूर चेक करें। पेरू किस महाद्वीप में है? तो पेरू जो है ये है आपका साउथ अमेरिका में, साउथ अमेरिका, ऑप्शन सी इसका सही आंसर, दक्षिण अमेरिका। नेक्स्ट, नील नदी का उद्गम स्थान कौन सी झील से है? काफी बार एग्जाम में पूछा गया, विक्टोरिया झील, ऑप्शन ए इसका सही आंसर था। बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र को किस नाम से जाना जाता है? तो बांग्लादेश में जो है वो ब्रह्मपुत्र को जमुना के नाम से जानते हैं, ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। आई होप आपको जितने भी क्वेश्चन अभी तक करवाए गए बिल्कुल सही आपके हैं। 76 क्वेश्चन है, किस स्थल पर घोड़े के अवशेष जो है वो पाए गए थे? हड़प्पा सभ्यता की बात की गई है तो सुरकोतड़ा में जो है ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। यहां पर घोड़े के अवशेष जो है वो मिले थे। ये जो है एक बंदरगाह भी था लोथल के साथ साथ। नेक्स्ट 77 क्वेश्चन है, भारत में जैन धर्म का प्रचार किसके शासनकाल में जो है वो हुआ था? तो चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में ये काफी प्रचार में फैला था। ऑप्शन डी इसका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए 78 क्वेश्चन, चतुर्थ बौद्ध महासभा का आयोजन कहां पर किया गया था? तो ये किया गया था कश्मीर में, ये हुआ था कश्मीर में। ऑप्शन डी जो है वो इसका बिल्कुल राइट आंसर जो है वो रहेगा। सो ये जो है वो कश्मीर इसका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। यहाँ के एक शासक थे आ, आ, कश्मीर, चतुर्थ बौद्ध महासभा का आयोजन जो है वो कश्मीर में किया गया था। किसके शासनकाल में? कनिष्क के शासनकाल में। ये आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 79 क्वेश्चन, दीन ए इलाही किसने शुरू किया था? अकबर, औरंगजेब, जहांगीर या फिर बाबर? दीन ए इलाही तो ये स्टार्ट किया गया था अकबर के द्वारा। ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर। आई होप आपके भी क्वेश्चन बिल्कुल राइट हो। 80 क्वेश्चन है, गदर पार्टी के संस्थापक कौन थे? देखिए फेमस क्वेश्चन लाला हरदयाल, ज्यादातर क्वेश्चन ये पूछा जाता है आपसे पेपर में, बिल्कुल इजी क्वेश्चन था, Lala Hardayal, option B is the right answer. Next, Murrah नस्ल किस जानवर से संबंधित है? तो भैंस, भैंस से, बफेलो से ये संबंधित है, ऑप्शन बी इसका बिल्कुल राइट आंसर जो है वो रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भोपाल गैस त्रासदी में कौन सा रिसाव हुआ था? और आपको पता होना चाहिए क्योंकि अभी पिछले कल ही 2 दिसंबर को जो है वो नेशनल पोल्यूशन कंट्रोल डे मनाया जाता है और वो भी इसी के लिए मनाया जाता है जो भोपाल गैस कांड हुआ था उसी के लिए जो है वो 2 दिसंबर को नेशनल पोल्यूशन कंट्रोल डे मनाया जाता है। तो आपको पता होना चाहिए कि एम आई सी मिथाइल आइसोसाइनेट का जो है वो रिसाव हुआ था। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है 83 क्वेश्चन, भारत में संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? भारत के राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, लोकसभा अध्यक्ष या फिर भारत का प्रधानमंत्री। देखिए संयुक्त अधिवेशन को बुलाया जाता है भारत के राष्ट्रपति द्वारा, जिसमें लोकसभा राज्यसभा दोनों के सदस्य होते हैं, लेकिन उसकी अध्यक्षता की जाती है लोकसभा के अध्यक्ष के द्वारा, इसलिए ऑप्शन सी इसका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीनों ओर से घिरे भूभाग को क्या कहा जाता है? तो उसको प्रायद्वीप कहा जाता है। ऑप्शन डी इसका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 85, भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ था? 1942 में हुआ था। काफी इजी क्वेश्चन, फेमस क्वेश्चन, ज्यादातर पूछे जाने वाला क्वेश्चन। देखिए फिर से प्लासी का युद्ध आपसे पूछा गया था, तो प्लासी का युद्ध जो है वो किस वर्ष हुआ था? 86 क्वेश्चन आपके पास ये रहेगा। ये हुआ था, अ, 57 में, हाँ ऑप्शन, ऑप्शन 57, 57, 57, हाँ ऑप्शन डी 1757 में ये हुआ था। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट, भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? तो, अ, राजगोपालाचारी जी, भारत के अंतिम गवर्नर जनरल। तो लॉर्ड, यहाँ पे आई थिंक इस क्वेश्चन में कहीं ना कहीं पे मुझे जो है वो मिस्टेक लग रही है। अपना आंसर एक बार जरूर आप कमेंट करें कि क्या इसका राइट आंसर रहेगा एटी सेवंथ क्वेश्चन का। नेक्स्ट देखिए 88, आर्य समाज के संस्थापक कौन थे? तो, अ, आर्य समाज के संस्थापक जो थे वो थे दयानंद सरस्वती जी। और राजा राम मोहन राय से क्वेश्चन, अ, टैट नॉन मेडिकल में जो है वो पिछले हफ्ते आपका एग्जाम हुआ था, उसमें वो आपका क्वेश्चन पूछा गया था। आर्य समाज के संस्थापक Dayanand Saraswati ji, option C is the right answer. Next है विटिकल्चर का अर्थ क्या है? देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फिजिक्स में भी पूछा जाता है ये। विटिकल्चर जो है वो अंगूरों से रिलेटेड है, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 90, नवीकरणीय संसाधन किसे कहते हैं? तो जिसको हम दोबारा से यूज कर सकें। देखिए सोलर एनर्जी सूर्य को यूज कर सकते हैं, पवन ऊर्जा को यूज कर सकते हैं, जल विद्युत ऊर्जा को हम दोबारा यूज कर सकते हैं। इसका मतलब ऑप्शन डी, ये सभी all of these, option D is the right answer. Next question 91 है, वे कौन से तीन कारक हैं जिनसे जनसंख्या में परिवर्तन होता है? देखिए नाइन्थ क्लास की ये बुक में जो है वो क्वेश्चन दिया गया है।
जन्म, मृत्यु और प्रवास, ऑप्शन बी जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा 91 का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 92, भारत में गेहूं कब उगाई जाती है? देखिए अगर आप हिमाचल में रहते हैं, हिमाचल टैट का आपने पेपर दिया तो आपको पता होगा आजकल गेहूं का ही काम चला है। तो कौन सी ऋतु चली है? शीत ऋतु चली है, विंटर सीजन जो है वो आजकल चला है। तो शीत ऋतु में जो है वो गेहूं क्या की जाती है? उगाई जाती है। ये तो आपके बिल्कुल जर्नल लेवल का ही क्वेश्चन था। Option B is the right answer. Next question 93, कौन सा एक जीवाश्म ईंधन है यानी कि फॉसिल फ्यूल है? तो वो है आपका कोल, यानी कि ऑप्शन डी कोयला is the right answer. Next question है 94 क्वेश्चन, भारतीय संविधान में दिए गए विषयों की कितनी सूचियां दी गई हैं? तो टोटल इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में तीन सूचियां दी गई हैं, जिसमें से तीन सूचियां कौन सी हैं? संघ, राज्य और समवर्ती सूची। तो ये तीन सूचियां हैं। ऑप्शन सी जो है इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जापानी शब्द सुनामी का अर्थ क्या है? तो बंदरगाह की लहरें, ये एक जापानीज जो है वो बर्ड है सुनामी। ये भी आपका टेंथ क्लास में एक चैप्टर है, उसमें ये दिया गया है साइंस में। बंदरगाह की लहरें जो हैं इनको कहा जाता है। Option B is the right answer. Next, Mangal Pandey जो हैं वो किसके सिपाही थे? तो देखिए मंगल पांडे से रिलेटेड काफी नया क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, हार्ड लेवल का क्वेश्चन है। मंगल पांडे जो थे वो किसमें थे? बंगाल नेटिव इन्फेंट्री में जो थे वो एक सिपाही थे, और ये चौंतीसवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री थी, Army आप बोल सकते हो। ऑप्शन बी जो है वो इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। Next easy question, Dandi march कब शुरू हुआ था? 97 क्वेश्चन है। तो 12 मार्च 1930 को पहला गोलमेज सम्मेलन 1930 में हुआ और 1930 में ही दांडी मार्च यात्रा शुरू हुई। Option B is the right answer. Next question, लगातार कितने वर्षों तक अगर हम भारत से बाहर रहें तो हमारी नागरिकता जो है वो खत्म हो सकती है? तो अगर मैं सात सालों तक नेपाल में या फिर किसी और देश में अगर मैं रहता हूं सात सालों तक, अगर सात सालों तक मैं वहां पर रहता हूं किसी दूसरे देश में तो मेरी नागरिकता भारत से खत्म हो जाएगी। ऑप्शन नहीं था इसलिए उपरोक्त में से कोई नहीं, ऑप्शन डी भी कई बार पेपर में पूछा जाता है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन 99, 15 अगस्त उन्नीस को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन बने थे? तो 15 अगस्त उन्नीस को बने थे J B Kripalani. Option C इसका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट हंड्रेड क्वेश्चन है, भारत के संविधान का संरक्षक किसको माना जाता है? नॉन मेडिकल के पेपर में भी आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया था, उसमें हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट दोनों ऑप्शन थे। तो देखिए जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है उसको प्रोटेक्ट कौन करता है? उसको प्रोटेक्ट किया जाता है सुप्रीम कोर्ट या फिर हाई कोर्ट के द्वारा। Option D is the right answer. Same question आपका टेट नॉन मेडिकल के एग्जाम में भी पूछा गया था। नेक्स्ट 101 क्वेश्चन, लोकसभा अध्यक्ष अपना त्याग पत्र किसे देता है? तो लोकसभा अध्यक्ष से छोटा कौन? उनके उपाध्यक्ष। तो ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर, अपने उपाध्यक्ष को ही क्या करेंगे वो अपना त्याग पत्र देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रायत शब्द का अर्थ किससे है? तो रायत शब्द का अर्थ जो है वो बेसिकली भूमि से है और उसके ऊपर जो किसानों के द्वारा जो कृषि की जाती है, भूमि जो है वो ग्रहण की जाती है, तो ऑप्शन ए किसानों से ये जुड़ा है, मेजोरिटी इसके साथ ही जाएगी। Option A farmer is the right answer. Next question है, फेमा क्या है? तो फेमा जो है उसको बोला जाता है foreigner exchange management act. Option C इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन है 103, 103, हाँ option C is the right answer. Next 104, 2014 में शांति के लिए नोबेल पुरस्कार किसको दिया गया था? तो ये दिया गया था कैलाश सत्यार्थी जी के द्वारा। कैलाश सत्यार्थी जी को ये दिया गया था। Option D is the right answer. उसके बाद 2019 में मिला है अभिजीत बनर्जी को इकोनॉमिक्स में। उसके बाद अभी तक उन्नीस, 2019 के बाद 2023 तक अभी तक किसी भी भारतीय को नोबेल प्राइज से सम्मानित नहीं किया गया है। तो इसका Kailash Satyarthi option D is the right answer. Next है, ब्रिटिश शासनकाल के दौरान भारत में वाइसराय के रूप में कौन कार्यरत था? तो उस टाइम के जो कार्यरत थे वो थे Lord Ripon. Option C is the right answer. Hard level का क्वेश्चन था, एमआरपी कॉमर्स से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है। तो मैक्सिमम रिटेल प्राइस हम जिसको कहते हैं, तो ऑप्शन बी एमआरपी की जो है वो फुल फॉर्म आपसे पूछी गई थी। Option B is the right answer. Next, कौन सा देश विश्व मानव विकास सूचकांक में प्रथम है? वैसे तो स्विट्जरलैंड है, लेकिन आपको ऑप्शन के अकॉर्डिंग बताना था, तो श्रीलंका जो है वो इसका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। Option B is the right answer. Next 108, वायुमंडल की दूसरी परत कौन सी है? तो जो भी साथी हमारे पास ऑफलाइन क्लासेस में जुड़े थे, जो भी ऑनलाइन क्लासेस में हमारे साथ जुड़े थे, जिन्होंने बैच जो है वो परचेज किया था, उनको ये क्वेश्चन सारे के सारे लगभग करवाए गए थे। वायुमंडल की जो दूसरी परत होती है वो होती है स्ट्रेटोस्फीयर, ठीक है। पहले क्षोभ मंडल फिर समताप मंडल आता है, तो इसमें जो है वो ऑप्शन डी समताप मंडल जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। Option, option D, option D जो है इसका राइट आंसर रहेगा, जहां पे हवाई जहाज उड़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 109, आईने अकबरी के लेखक कौन है? तो आईने अकबरी जो है वो किसके द्वारा लिखी गई है? अबुल फजल के द्वारा। अब्दुल नहीं है, अबुल फजल है इनका नाम, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मताधिकार कौन सा अधिकार है? तो ये जो है वो एक राजनीतिक अधिकार है, पॉलिटिक्स, हाँ पॉलिटिकल राइट है, तो ऑप्शन डी जो है इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट, अर्थशास्त्र के लेखक कौन थे? बुकों से रिलेटेड क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। 111वां नंबर का ये क्वेश्चन है। अर्थशास्त्र के लेखक जो है वो हैं कौटिल्य, ठीक है, ऑप्शन ए जो है इनका राइट आंसर था। चाणक्य भी कहा जाता है, विष्णुगुप्त भी इन्हीं का नाम है। Option A is the right answer. Next है, औरंगज़ेब की मृत्यु कब हुई थी? तो 1707 ईस्वी में, 1707 ईस्वी में औरंगज़ेब की मृत्यु हुई। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध जगन्नाथ मंदिर भारत के किस राज्य में स्थित है? तो देखिए फेमस क्वेश्चन है, डायरेक्ट हिंट आपको दिया गया था, उड़ीसा में ये स्थित है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। रोहतांग दर्रा भारत के किस राज्य में है? ये तो आपको आना ही चाहिए, ये क्वेश्चन आपका गलत नहीं होना चाहिए क्योंकि अटल टनल बनाई गई है, काफी खूबसूरत, हिमाचल प्रदेश में स्थित है। ऑप्शन डी इसका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तरी अमेरिका में कौन से घास के मैदान पाए जाते हैं? पंपास, प्रेरी, स्टेपी या फिर डाउन्स? तो प्रेरी जो है ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट कॉमर्स से रिलेटेड फिर से पूछा गया था, उपभोक्ता किसे कहते हैं? कंज्यूमर कौन होता है? कंज्यूमर हम हैं, उपभोक्ता हम हैं जो प्रोडक्ट को क्या करते हैं, परचेज करते हैं, प्रोडक्ट को खरीदते हैं। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मवा मत्स्य संघ के संघर्ष का मुख्य मुद्दा क्या था? देखिए तवा मत्स्य, मत्स्य से ही पता चल रहा है मछली से रिलेटेड है, मछली पकड़ने का अधिकार जो है वो लोगों को चाहिए था। तो ऑप्शन ए इसका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट, शेरशाह सूरी का प्रारंभिक नाम क्या था? तो इनका जो नाम था वो था फरीद। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, विश्व में आर्थिक महामंदी कब आई थी? आर्थिक महामंदी जो थी वो आई थी उन्नीस सौ उनतीस में, आपको ध्यान रखना उन्नीस सौ उनतीस इसका राइट आंसर रहेगा। Option B is the right answer. Next है, संपूर्ण क्रांति का आह्वान किसने किया था? टोटल रेवोल्यूशन एक, एक प्रकार का नारा दिया था ये संपूर्ण क्रांति, जैसे जय जवान जय किसान है, या फिर भारत छोड़ो है, फिर अंग्रेजों भारत छोड़ो, या तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। वैसे ही जयप्रकाश नारायण जी के द्वारा एक नारा दिया गया था संपूर्ण क्रांति, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। ऑप्शन डी जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। तो हमने सोशल स्टडीज के जो 60 क्वेश्चन थे वो हमने डिस्कस किए, उसकी आ, आपको अपकमिंग जो क्लास है वो भी आपको देखने को मिलेगी। सेक्शन फोर्थ जो हमारा Gk का सेक्शन और एनवायरमेंटल साइंस के साथ साथ हमारा करंट अफेयर का जो सेशन रहता है वो आपको क्लास जल्दी ही देखने को मिलेगी। वीडियो को एक बार शेयर आप जरूर करें और कमेंट में आप जरूर बताएं कि कितने क्वेश्चन आपके जो हैं वो बिल्कुल सही रहे। जल्दी ही मैं नेक्स्ट क्लास के साथ आपसे मिलूंगा, तब तक के लिए अपनी आंसर की आप चेक करें। जय हिंद, जय भारत।